नमस्कार, kashish news का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप। मैं हूं रश्मि श्रीवास्तव आपके साथ। Jharkhand विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान कभी भी हो सकता है। ऐसे में हर दल में टिकट के दावेदारों की लंबी लंबी कतार लगी है। किसकी किस्मत साथ देती है और किसे निराशा हाथ लगती है, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन इन सब के बीच आज हम आपको उन माननीयों के बारे में बताने जा रहे हैं जो एक बार नहीं बल्कि पांच, छह और सात बार जीतकर सदन पहुंचे, सात बार जीतकर सदन पहुंचे हैं और राज्य के पांचों ही प्रमंडल में इस लिस्ट में सिर्फ तीन नेताओं ने उपलब्धि हासिल की है। सबसे पहले बात करेंगे नलिन सोरेन की, चूंकि ये सबसे सफल नेता हैं और ऐसे में पहला नाम आता है नलिन सोरेन का। झामुमो के कद्दावर नेता में से एक है नलिन सोरेन। दुमका के शिकारीपाड़ा सीट पर इनकी जबरदस्त पकड़ है। साल 2019 तक लगातार सात विधानसभा चुनाव जीतने वाले इकलौते विधायक है। इन्होंने सबसे पहले उन्नीस सौ पचासी के चुनाव में शिकारीपाड़ा से बतौर निर्दलीय अपनी दावेदारी पेश की थी। तब झामुमो के डेविड मुर्मू से बड़े अंतर से हार गए थे। पांच साल इंतजार करने के बाद जब उन्नीस सौ नब्बे में चुनाव हुआ तो झामुमो ने नलिन सोरेन को अपना सारथी बना लिया और तब से अब तक हुए तमाम विधानसभा चुनाव में नलिन सोरेन ने जीत दर्ज की है। आइए आपको विस्तार से बताते हैं कि कब कब ये कितने मतों से जीते और किस उम्मीदवार ने सबसे ज्यादा इन्हें परेशान किया। साल उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ पंचानवे, दो हज़ार और दो हज़ार पाँच के बाद इनको पहली चुनौती दो हज़ार नौ में जेवीएम की पारितोष सोरेन से मिली। फिर भी नलिन सोरेन एक हज़ार तीन वोट से चुनाव जीत गए। साल दो हज़ार चौदह में मोदी लहर थी, फिर भी भाजपा ने यहां प्रत्याशी नहीं दिया। यह सीट लोजपा के लिए छोड़ दी गई, लेकिन नलिन सोरेन के सामने कोई नहीं टिका। जेवीएम के पारितोष सोरेन चौबीस हजार पांच सौ एक वोट से हार गए। लोजपा प्रत्याशी शिवधान मुर्मू तीसरे स्थान पर है। साल दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में भाजपा ने पारितोष सोरेन को प्रत्याशी बनाकर दाव खेला, लेकिन तब भी वो चारों खाने चित हो गए। नलिन सोरेन ने पारितोष को तीस हजार से ज्यादा वोट के अंतर से हरा दिया। साल दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में दुमका सीट से झामुमो ने इन्हें प्रत्याशी बनाया और तब भी नलिन सोरेन अपराजय रहे और भाजपा प्रत्याशी और साथ ही गुरुजी की बहू सीता सोरेन तक को उन्होंने मात दे दी। अब चूंकि वो सांसद हैं और ऐसे में सबकी नजर टिकी है कि उनकी जगह झामुमो किसे उम्मीदवार बनाता है और क्या वो नलिन सोरेन की तरह जीत का सिलसिला कायम रख पाते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा।
भाजपा के सबसे सफल नेता रहे हैं सीपी सिंह। Jharkhand की राजनीति में सीपी सिंह दूसरे ऐसे नेता हैं जो लगातार छह बार से चुनाव जीतते आ रहे हैं। भाजपा नेता के तौर पर साल 2019 तक लगातार छह बार विधानसभा चुनाव जीतने का रिकॉर्ड सीपी सिंह ने अपने नाम दर्ज किया है और इन्होंने साल उन्नीस सौ छियानवे के उपचुनाव से जीत का सिलसिला शुरू किया जो अब तक जारी है। पलामू से आकर रांची में अपनी राजनीतिक पारी शुरू करने वाले सीपी सिंह रांची विधानसभा क्षेत्र में बेहद चर्चित हैं। आम लोगों से सीधा जुड़ाव इनकी पहचान में चार चांद लगाता है। भाजपा के समर्पित नेता होने के नाते मंत्री बनने से पहले इन्हें Jharkhand का स्पीकर बनाने, बनने का भी सौभाग्य मिला। साल 2014 में रघुवर दास के नेतृत्व में बनी सरकार में ये मंत्री भी रह चुके हैं और इन्होंने 2014 में अंठावन हजार आठ सौ तिरसठ वोट के अंतर से हराया था, लेकिन 2019 के चुनाव में बदले माहौल के बीच झामुमो की mahuamanjhi ने जबरदस्त टक्कर दी थी। इस चुनाव में सीपी सिंह महज 5,904 वोट के अंतर से जीते थे। क्या इस बार एक बार फिर भाजपा इन पर दाव लगाती है या फिर किसी फ्रेश चेहरे को मैदान में उतारती है, इस पर भी सियासी गलियारों में जोरों पर चर्चा है। रघुवर दास पांच बार लगातार चुनाव जीते हैं और इस लिस्ट में तीसरा नाम आता है रघुवर दास का। जमशेदपुर पूर्वी सीट पर उन्नीस सौ पंचानवे से 2000 तक हुए पांच विधानसभा चुनाव लगातार जीतते रहे। जमशेदपुर पूर्वी सीट पर उन्नीस सौ पंचानवे से 2014 तक हुए पांच विधानसभा चुनाव लगातार जीतते रहे। पहले चुनाव में कांग्रेस के केपी सिंह से कांटे की टक्कर हुई थी और इसके बाद रघुवर दास ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। 2014 का चुनाव जीतकर लगातार पांचवी बार अपने नाम जीत की और इस जीत के साथ रघुवर दास सूबे के पहले गैर आदिवासी मुख्यमंत्री भी बने। इससे पहले रघुवर दास Jharkhand के उप मुख्यमंत्री और मंत्री भी रह चुके हैं, लेकिन 2019 में सीएम रहते जमशेदपुर पूर्वी सीट पर अपनी ही पार्टी के बागी सारथी सरयू राय से हार गए। तब सरयू राय ने बतौर निर्दलीय रघुवर दास से टकराकर Jharkhand की राजनीतिक हवा ही बदल दी थी। सरयू राय ने रघुवर दास को उनके गढ़ में 15,833 वोट के अंतर से हरा दिया था। रघुवर दास फिलहाल उड़ीसा के गवर्नर हैं और इन तीनों ही नेताओं में सिर्फ सीपी सिंह ही ऐसे नेता हैं जो वर्तमान में विधानसभा के सदस्य हैं। रघुवर दास गवर्नर बन चुके हैं, वहीं झामुमो के नलिन सोरेन दुमका के सांसद हैं। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि अब Jharkhand की राजनीति क्या नया मोड़ लेती है और इस बार किन नए चेहरों को राजनीतिक दल अपने चुनावी रणनीति के तहत मैदान में उतारते हैं। kashish news के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी रहेगा। आप देखते रहिए kashish news. नमस्कार।